हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं जो कि नया सीरीज स्टार्ट हो रहा है भाइयों, E C I Estonia Malta T ten series का, ठीक है। ये 12 बजे मुकाबला खेला जाएगा जो पहला मैच रहने वाला है। दोस्तों ये जो मैच रहेगा एस्टोनिया और यह माल्टा के बीच में मुकाबला होगा और इस वीडियो के अंदर मैं आपको सारी जानकारी शेयर करूंगा दोस्तों कि कौन से खिलाड़ी कितने रन्स बनाए हैं अपने करियर के अंदर, कितने विकेट्स निकाले हैं दोस्तों, कौन से ग्राउंड पे ये मैच होने वाला है और किसे इस मैच के अंदर कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए लेना सबसे सेफ रहेगा, किसे ग्रैंड लीग और किसे स्मॉल लीग के अंदर आप ट्राई कर सकते हैं। दोस्तों सारे बेस्ट कॉम्बिनेशन के साथ इस वीडियो के अंदर पूरी इन्फॉर्मेशन मिलने वाला है दोस्तों और लास्ट में एक बेहतरीन टीम बनाएंगे दोस्तों सारी इन्फॉर्मेशन को देखते हुए। तो भाइयों अगर आप इस मैच के अंदर एक बेहतरीन टीम बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच करना, आपको पूरी हेल्प मिलेगा। दोस्तों अगर आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना है दोस्तों तो आप एक बार ज्वाइन जरूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पे जो है ना आपको फाइनल टीम शेयर कर दिए जाते हैं, कौन टॉस जीता है दोस्तों लास्ट टाइम आपको फाइनल टीम के साथ साथ सारे अपडेट हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाते हैं, ठीक है। तो आपको ज्वाइन करने के लिए क्या करना होगा दोस्तों, आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को आप सर्च भी कर सकते हैं। टेलीग्राम में जाएंगे आप प्लेयर्स रिकॉर्ड सर्च करेंगे दोस्तों तो ऑलमोस्ट यहाँ पे बारह हज़ार के आसपास सब्सक्राइबर देखने को मिलेगा दोस्तों। तो आपको यहाँ पे ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। बहुत सारे फेक चैनल है तो उससे आपको सावधान रहना है। आपको दोस्तों इसी चैनल को, इसी ग्रुप को ज्वाइन करना है, ठीक है। इसका ऑफिशियल चैनल है, इस ये जो ये ग्रुप है दोस्तों ये ऑफिशियल चैनल है और इसमें बहुत सारे बंदों ने ज्वाइन करके रखा है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे जो है फाइनल टीम आपको शेयर किए जाते हैं दोस्तों, तो एक बार ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। I hope आपने ज्वाइन कर लिया होगा। आप सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं या फिर इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से भी आप आसानी से क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। तो चलिए बिना देरी किए दोस्तों हम लोग यहाँ पे स्टैट्स की ओर आगे बढ़ते हैं। देखो मैच जो है रहने वाला है दोस्तों ये पहला मुकाबला रहेगा, ठीक है। ये ये जो मैच रहने वाला है इस सीरीज का ये पहला मुकाबला है जो कि 25 मई यानी कि आज 12 बजे खेला जाएगा, ठीक है। वेन्यू की बात करेंगे, सारे मैचेस एक ही ग्राउंड पे होंगे, ठीक है। Australian national cricket rugby ground पे ये मुकाबला होगा भाई। और यहाँ का जो पिच कंडीशन रहेगा, रिसेंटली कुछ मैचेस जो खेले गए हैं दोस्तों, मतलब इससे पहले जो सीरीज हुए हैं उसमें अगर आप रिकॉर्ड देखेंगे दोस्तों इस ग्राउंड पे तो लगभग लगभग यहाँ पे दोस्तों 80 से 100 के आसपास एक एवरेज स्कोर आप मानते हुए जा सकते हैं, क्योंकि इस ये ग्राउंड जो है बढ़िया पिच है बल्लेबाजों के लिए। तो दोस्तों लगभग 60 गेंदों का ये गेम है, लेकिन आपको यहाँ पे 100 रन के आसपास स्कोर देखने को मिल जाएगा। बैटिंग पिच रहने वाला, ये चीज़ ध्यान रखना है। अब देखिए अब यहाँ पे बात करते हैं कि कौन सी टीम मजबूत है दोस्तों, किसके साथ आप यहाँ पे ज़्यादा प्लेयर्स ले सकते हैं कौन से टीम के। तो इस हिसाब से अगर आप देखोगे दोस्तों तो सबसे पहले EST का रिकॉर्ड देख लेते हैं। इससे आपको देखो रिकॉर्ड्स स्टेप बाय स्टेप जानेंगे। स्क्वाड में जितने भी खिलाड़ी हैं सारे खिलाड़ियों का स्टैट्स मैं आपको बताऊंगा। ऐसा नहीं कि दोस्तों ये प्लेइंग 11 के शेयर करने वाला हूं, सिर्फ आपको स्क्वाड के देखो पहला पहला मैच है ना, तो आपको जानकारी चाहिए सारे प्लेयर्स का, स्टैट्स चाहिए। उसके बाद लाइनअप के बाद जो जो खिलाड़ी रहेंगे प्लेइंग 11 में, जो लाइनअप में रहेंगे दोस्तों, फिर उनसे आप यहाँ पे सिर्फ उनके बारे में आप यहाँ पे आसानी से देखते हुए टीम आप इजीली बना सकते हैं, लेकिन स्क्वाड के बारे में सबके बारे में भी जानना जरूरी है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं EST के रिकॉर्ड्स। सबसे पहले यहाँ पे एस गोज देखेंगे आपको, यहाँ पे जो कि अभी तक देखोगे इनके करियर के अंदर टी टेन फॉर्मेट में 1260 रन इन्होंने बनाए हुए हैं, 227 के स्ट्राइक रेट से इन्होंने रन्स बनाए हुए दोस्तों। यहाँ पे 20 विकेट निकाले हुए हैं दोस्तों, जो कि बहुत बेहतर रिकॉर्ड है। मतलब बैटिंग और बॉलिंग से दोनों से ही काफ़ी बढ़िया है दोस्तों। और मैं कहूँगा इनको अगर आप चाहें तो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी आप इजीली अपने टीम के अंदर ट्राई कर सकते हैं। हालांकि मैंने टीम में लिया हुआ है, लेकिन इनके बारे में पहले जान लो, फिर अभी जो टीम बनाएंगे उसमें आपको तब आपको ज़्यादा समझ में आएगा, ठीक है। बाकी बी मसूद जो कि 480 रन अपने टी टेन करियर में बनाए हुए दोस्तों, एक सौ बिरानवे के स्ट्राइक रेट से और 14 विकेट्स इन्होंने निकाले हुए दोस्तों। आप इकोनॉमी रेट भी देख सकते हैं यहाँ पे 11 के आसपास है इनका, बहुत अच्छा बॉलिंग करते हैं, बैटिंग भी बहुत तगड़ा है इनका। तो इन दोनों खिलाड़ी को आप इजीली अपने टीम के अंदर ले सकते हैं। ए मसूद जो कि यहाँ पे देख सकते हैं नौ सौ उनचालीस रन दो सौ चौंतीस के स्ट्राइक रेट से बनाए हुए तो 16 विकेट्स के साथ 13 के इकोनॉमी इनका। लेकिन मैं कहूँगा दोस्तों इनका जो बल्लेबाजी है ना बहुत तगड़ा इन्होंने, मतलब बहुत अच्छा स्ट्राइक रेट इनका। मैं कहूँगा इनको जरूर ट्राई करना अगर टीम में रहते हैं, लाइनअप में अगर ये रहते हैं तो स्टार्टिंग के ये तीन खिलाड़ी जो हैं most and high important pick रहेंगे अगर लाइनअप में रहते हैं, ठीक है। तो ये तीन खिलाड़ी पिक को, इन तीन खिलाड़ी को ले लेना अपने टीम के अंदर। बाकी इनको आप अवॉइड कर सकते हैं, इनका स्टैट्स देख सकते हैं, कुछ खास नहीं, मात्र एक रन है दोस्तों, और यहाँ पे 23 विकेट्स निकाले, ये चीज़ आप यहाँ पे ध्यान देना। बल्लेबाजी से देखोगे दोस्तों तो कुछ खास है नहीं, लेकिन बॉलिंग के मामले में जब देखोगे तो विकेट्स देखते हैं, 23 विकेट्स निकाले हैं। मतलब आप इनको मेन बॉलर के तौर पे भी आप इनको ले सकते हैं, बढ़िया बॉलिंग करते हैं। तो लाइनअप का वेट करेंगे, अगर ये खिलाड़ी लाइनअप में रहते हैं तो फिर आपको एक अच्छे गेंदबाजी करते हुए देंगे। डी रॉबिन्सन जो कि इनका स्टैट्स तीन सौ सैंतीस रन है, एक सौ तिरानवे के स्ट्राइक रेट से इन्होंने रन बनाए, 7 विकेट्स इन्होंने निकाले हुए अपने करियर के अंदर, जो कि काफ़ी तगड़ा बॉलिंग देख सकते हैं इनका। एस चौहान जो कि 598 रन बनाए हुए, 8 विकेट निकाले हैं। एक ये, ये भी एक अच्छा ऑलराउंडर साबित हो सकता है। आप यहाँ पे डी रॉबिन्सन को भी ड्रॉप कर सकते हैं, लेकिन आप इनको इजीली लेते भी जाएंगे, ठीक है, एस चौहान को। बाकी यहाँ पे, यहाँ पे पी गिवाला का रिकॉर्ड छः, छः रन बनाए लेकिन 18 विकेट्स निकाले, ये भी अच्छे गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। आर खान जो कि तीन सौ बावन रन बनाए लेकिन बॉलिंग नहीं करते हैं, तो आप इनको अवॉइड कर सकते हैं। इनका रिकॉर्ड मुझे उतना बेहतर लगा नहीं, इनसे बढ़िया आपको बैट्समैन ऊपर मिल जाएंगे, ठीक है, तो आप इनको ड्रॉप करते हुए जा सकते हैं। हाँ, अगर ये खिलाड़ी लाइनअप में रहता है तो अभी पहला मैच है, आप ग्रैंड लीग में आप इनको ईजिली ले सकते हैं। बाकी एस, एस एवलो का रिकॉर्ड 34 रन बनाए, 13 विकेट्स निकाले हैं। ए अमजाद जो कि 678 रन बनाए दोस्तों, 4 विकेट्स निकाले, मतलब बल्लेबाजी तो तगड़ा है इनका, बॉलिंग उतना अच्छा है नहीं, लेकिन मतलब पार्ट टाइम बॉलर, लेकिन एज ए बैट्समैन आप इनको इजीली ट्राई कर सकते हैं। बाकी एम वेल जो कि 182 रन बनाए हुए दोस्तों, और ए पनवार जो कि 104 रन 7 विकेट्स के साथ, आप इनको ये, ये मात्र 6 विकेट्स निकाले दोस्तों, आप इनको चाहें तो अवॉइड कर सकते हैं। ए राजा जो कि तीन सौ बयालीस रन के साथ साथ दो विकेट्स निकाला हुआ है। इन्होंने आठ रन बनाए, चार विकेट्स निकाला हुआ है दोस्तों। आप ये आपको विकेट कीपिंग में नजर आएंगे। यहाँ पे आर शेखरन जो कि अड़तीस रन बनाए हैं, बॉलिंग करते नहीं है तो आप इनको अवॉइड कर सकते हैं। एस खान तीन सौ इक्यावन रन चार विकेट्स निकाले हुए दोस्तों। और यहाँ पे एच प्रजापति जो कि पचपन रन स्कोर किया हुआ है, इनको अवॉइड कर सकते हैं। तो जो इंपॉर्टेंट रहने वाला है आपके लिए, मैं बता दूं उनका नाम, यहाँ पे स्टार्टिंग की जो चार प्लेयर हैं आप इनको इजीली ले सकते हैं अपने टीम के अंदर। एस चौहान को ट्राई कर सकते हैं, बाकी मुझे उतना बेहतर लगा नहीं है। अगर यहाँ पे चाहें तो ए अमजाद को ट्राई कर सकते हो, बाकी को आप यहाँ पे इस टीम से आप ड्रॉप कर सकते हो। यानी कि पाँच से छः खिलाड़ी हैं इस टीम के तरफ से जो कि आपके लिए एक अच्छा पॉइंट दे सकता है, ठीक है। आप वहीं अगर यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों एम एम ए एल का स्क्वाड जो कि भी प्रसाद जो कि चौदह सौ तेईस रन स्कोर किया हुआ है, सत्ताईस विकेट निकाले, दो सौ दो का स्ट्राइक रेट इनका जो कि काफ़ी तगड़ा है, बढ़िया बल्लेबाजी करते हैं, बॉलिंग तो काफ़ी खतरनाक है इनका, मतलब बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों से काफ़ी खतरनाक प्लेयर है, तो आप इनको कैप्टनसी के लिए भी इजी ट्राई कर सकते हैं। जैद खान जो कि सोलह सौ तिरसठ रन दो विकेट्स निकाला हुआ, एक सौ अस्सी का स्ट्राइक रेट है, इन दोनों को ट्राई करते हुए चलेंगे। एस जासू जो कि यहाँ पे एक सौ सैंतीस रन थर्टी नाइन विकेट्स, गेंदबाजी के तौर से आप इनको जरूर ट्राई करना, बहुत तगड़ा गेंदबाज है दोस्तों, और आपको विकेट्स विकेट्स मतलब 90 परसेंट से एबव चांस रहता है कि इनको विकेट्स मिलेंगे, ठीक है। तो आप इजीली इन तीन खिलाड़ी को लेंगे, बाकी इनको ले सकते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन में जाएंगे। सबसे बेहतर प्लेयर है दोस्तों, तेरह सौ चार रन स्कोर किया हुआ, एक सौ अड़सठ का स्ट्राइक रेट है, विकेट कीपिंग से भी आपको पॉइंट देंगे। एम अली ग्यारह सौ यहाँ पे अड़तालीस रन उनतीस विकेट्स निकाले हैं। जे मिथवी सोलह सोलह रन बना के इकतालीस विकेट्स निकाले हैं दोस्तों। देख सकते हैं इनको गेंदबाजी देखोगे तो बहुत तगड़ा इनका, तो इनको लेते हुए चलेंगे। नौ दस से नीचे का इनका इकोनॉमी है। बाकी इन्होंने ग्यारह सौ एक रन बना के बत्तीस विकेट निकाले, ये भी खिलाड़ी काफ़ी तगड़ा है, लेकिन खेलने के थोड़ा कम चांस है। अगर ये लाइनअप में रहेंगे तो फिर काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। ए सोमन जो कि देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे चार सौ छत्तीस रन स्कोर किया हुआ है और छब्बीस विकेट्स निकाले हैं दोस्तों, मतलब एज ए ऑलराउंडर बढ़िया है, लेकिन इनके खेलने के थोड़ा कम चांसेस रहेंगे आज। बाकी तीन सौ इकतीस रन विकेट्स नहीं इनके पास, तो इनको आप अवॉइड करेंगे दोस्तों। एम दास जो कि छः सौ दो रन स्कोर किया हुआ है। आ, भी रश्मि का देखो ये बारह रन बना के बीस विकेट निकाले हैं, मतलब गेंदबाजी तो तगड़ा है इनका, लेकिन इनके खेलने के अभी चांसेस कम है। स्क्वाड में तो जरूर है, प्लेइंग इलेवन में रहने के कम चांस है। देखो अगर रहेंगे तो फिर ट्राई करेंगे, ठीक है, उसी हिसाब से टीम मिलेगा आपको हमारे टेलीग्राम पे। बाकी ये चौदह रन बना के चौदह विकेट्स निकाले। जे सिंह बीस मैच बीस रन बनाए दोस्तों इन्होंने, दस विकेट्स निकाले हुए हैं। एस डराल जो कि तीन सौ चौरानबे रन बना के आठ विकेट्स निकाले हुए, ये भी एक अच्छा प्लेयर है, मतलब बल्लेबाजी तो तगड़ा है इनका, गेंदबाजी थोड़ा कम करते हैं। ये सारे स्क्वाड के स्टैट्स आप देख सकते हैं, ई एस टी के और एम एल के सारे रिकॉर्ड आप यहाँ पे इजीली देख सकते हो दोस्तों। ये सारे जो प्लेयर्स के स्टैट्स हैं इनके ऑफिशियल साइट से मैंने अपडेट किया हुआ है, आपको यहाँ पे देख सकते हैं। कोई भी फेक स्टेट्स आपको मिलेगा नहीं हमारे चैनल पे। तो चैनल को दोस्तों अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं करा है ना तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आने वाले बहुत सारे मैचेस दोस्तों, सारे मैचेस के आपको वीडियो के थ्रू ऐसे इन्फॉर्मेशन मिलता रहेगा। और टेलीग्राम को अभी तक आपने ज्वाइन नहीं करा है तो फटाफट ज्वाइन कर लो दोस्तों, टीम आपको वहीं पर मिलने वाला है, ठीक है। तो चलिए I hope आपने ज्वाइन कर लिया होगा। चलिए आप टीम की ओर आगे बढ़ते हैं।
शुरुआत करेंगे सबसे पहले विकेट कीपर से। मैंने कहा था दोस्तों यहाँ पे आरदानिस को ट्राई करेंगे, जो कि एमएल के टीम की तरफ से काफ़ी खतरनाक रिकॉर्ड है इनका, तो मैं इनको ट्राई करने वाला हूँ अपने टीम के अंदर। आपके पास सेकंड चॉइस है भी भी वेक, और इनको आप इनको ना ये एम वे को ट्राई कर सकते हैं, ये आपको ग्रैंड लीग के लिए एक अच्छा चॉइस रहेगा दोस्तों, ठीक है। मैं फिलहाल इनको ट्राई करूँगा। बैटिंग से तीन बैट्समैन को लिया हुआ है, ए अमजाद, जैद खान और ए राजा, ये तीनों टॉप प्लेयर है, लेकिन इनके बाद अगर आप देखोगे तो एम दास को आप इजीली ले सकते हैं। आर खान को मैं फिलहाल ड्रॉप करूंगा दोस्तों, और एस चौहान को ट्राई कर सकते हैं, ये भी काफ़ी काफ़ी खतरनाक रिकॉर्ड है इनका भी, मैंने आपको बताया। ये तीन प्लेयर हैं जो आपके लिए एक अच्छा साबित हो सकता है दोस्तों, आप इन तीनों को ईजिली ट्राई कर सकते हो। बाकी ऑलराउंडर से मैंने चार ऑलराउंडर को लिया हुआ है, ए मसूद, भी प्रशांत और एस घोष और एम अली को ट्राई किया हुआ है। ये चार प्लेयर को मैंने ट्राई किया हुआ है अपने टीम के अंदर, जो चारों का रिकॉर्ड काफ़ी बेहतर है दोस्तों, और मैंने इसी वजह से लिया हुआ है, ठीक है। बाकी ए सोमन को ट्राई कर सकते हैं ग्रैंड लीग के अंदर, और एस खान को भी आप ले सकते हो, इनका भी स्टेट्स बढ़िया है, ठीक है। अब पॉसिबल तो नहीं है सारे प्लेयर्स को लेना, लेकिन इस वजह से मैंने यहाँ पे जो सबसे बेस्ट मुझे लगा है, रिकॉर्ड जिनका बेहतर है उन्हीं को मैंने लिया हुआ है। बॉलिंग से तीन बॉलर जयासु, पी गवाला और यहाँ पे के के वैसपुल मैंने ट्राई किया हुआ है, जो कि बॉलिंग काफ़ी कर, अच्छा करते हुए दिखेंगे। बाकी मैंने कहा था ये खेलेंगे तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। बाकी कैप्टन वाइस कैप्टन का चॉइस अगर आप देखोगे तो ये दोनों प्लेयर सबसे बेस्ट है, ठीक है। बाकी इनको ये बहुत बेहतर प्लेयर है, बहुत ज़्यादा चांसेस है कि मैं लाइनअप के बाद इनको कैप्टनसी के लिए ट्राई करूं, ठीक है। तो इसलिए टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना दोस्तों फाइनल टीम के लिए। I hope आपको काफ़ी कुछ हेल्प मिला होगा। नया मैच है दोस्तों, तो वीडियो को लाइक करके ना दोस्तों सपोर्ट ज़रूर करना। मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.